अगर सूरज की तरह चमकना है तो फिर सूरज की तरह जलना भी होगा अगर आपको भी जीवन में कुछ करना है तो आपको हिम्मत करना ही होगा हर इंसान की जीवन में मुस्किले आती हैं जिनके अंदर हिम्मत होती है वे समस्याओं से लड़कर उन्हे हरा देते हैं और जीवन का आनम लेते हैं जो मुस्कुरा रहा है उसे दर्द ने पाला होगा जो चल रहा है उसके पैर में छाला होगा बिना संगर्स के इंसान चमत नहीं सकता जो जलेगा उसी दिये में तो उजाला होगा मंजिल मिले या ना मिले ये तो मुकदर की बात है हम कोसिस भी ना करें ये तो गलत बात है जिंदगे में कठनाईयां मिलेंगी ये तो आम बात है कठनाईयों को पार कर निकलना ही तो खास बात है अपनी होसलों को कभी मत बताओ कि तुमहारी तकलीफें कितने बड़ी है अपनी तकलीफों को या बताओ कि तुमारा होसला कितना बढ़ा है जिंदगी में तपिस भी बहुत जरूरी होती है क्योंकि अक्सर फिपौदे मुर्जा जाते हैं चिनके परवरिस छाया में होती है कर्म करो तो फल मिलता है आज नहीं तो कल मिलता है चितना गहरा हो कुआ उतना मीठा जल मिलता है जब तूटने लगे होसले तो बस ये याद रखना कि बिना मेहनत के कभी मंजिल नहीं मिलती चिनके इरादों में आत्मिस्वास की महक, होसलों की मिठास और नियत में सच्चाई का स्वाध है उनकी पूरी जिन्दगी महकता हुआ गुलाब है कितने भी दलदल हो जिन्दगी में पैर जमाए रखना चाए हाथ खाली हो जिन्दगी में लेकिन उसे उठाए रखना अगर हीरे को परक्ष ना है तो अंधेरे का इंतजार करो थूप में तो काच के तुकडे भी चमकने लगते हैं किस्मत भी उनका साथ देती है जिन्में कुछ करने की हिम्मत होती है पत जड़ हुए बिना पेड़ों पर नए पत्ते नहीं आते उसी तरह कठनाई और संगर्स सहे बिना अच्छे दिन नहीं आते इंसान की सही पहचान तब नहीं होती जब उसका जीवन आराम, चैन और सुक सुईधाओं में गुजर रहा हो बलकि उसकी पहचान तब होती है जब वो चुनाथियों, संगटों और संगर्सों से गुजरता है समस्या कैसी भी हों कश्टदायक ही होती है अगर आज आप किसी दूसरे की समस्या में बिना किसी स्वात के सायतक करते हैं तो आपकी भी सायता के लिए कोई न कोई अवश्य ही सामने आएगा कौन कहता है कि इंसान रंग नहीं बदलता किसी के मुँपर एक बाद सच बोल कर तु देखू भरोसे की सक्ति को नाकार नहीं सकते ये पत्थर में भगवान बसा देता है यही तो वो उम्मीद है जो पंजर पस्ती में भी पाब उगा देती है खुद पर भरोसा रखो तो काम्याब और दूसरों पर रखो तो लाचार बना देती है जहां से हिम्मत खत्म होती है वही से हार की सुरुवात होती है संगर की समय इंसान अकेला होता है बगर सफल होने के बाद पूरी दुनिया उसके साथ होती है ठोकने खाकर गिरना गिरकर संभलना फिर दोबारा चलना यही संगर्स है संगर्स से कभी नहीं घबराना चाहिए क्योंकि यही तो वो कहानी है जो सफल होकर सबको सुनानी है सरीर की कुपसूरती एक भ्रहम है सबसे कुपसूरत तो आपकी वारी है जो चाहे तो किसी का दिल जीत ले और चाहे तो किसी का दिल चीर दे यह बात याद रखना सपने तुम्हारे है तो पूरा भी तुमको ही करना है ना तो हालात तुम्हारे हिसाब से चलेंगे और ना ही लोग समस्या पर ध्यान दोगे तो लच्छ दिखना बंद हो जाएगा और लच्छ पर ध्यान दोगे तो समस्या दिखना बंद हो जाएगी विश्वास चितना कीमती होगा थोका उतना ही महेंगा हो जाता है फुल कितना भी सुन्दर हो तारीफ उसके खुस्बु से होती है जब दुनिया हमसे कहती है कि हार मान लो तो बस एक उमीद ही है जो हमसे कहती है कि एक बार और कोजिस करके तु देखो जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर है मान लो तो हार है और ठान लो तो जीत है फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो के साथ तक तक के लिए अपना ख्याल रखिए खुश रहिए और खुश याबाटिये